तो आज के इस नोटिफिकेशन वाले वीडियो में आपको बताने वाला SCIENCE COLLEGE RAIPUR से जुड़े हुए यहाँ पर नोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। SCIENCE COLLEGE BILASPUR से यहाँ नोटिफिकेशन है, ये सब देखेंगे क्या नोटिफिकेशन, उसके बाद PRSU में क्लासेस लगने वाली है तो उसको लेकर टाइम टेबल आ गया है, तो देखेंगे कि किसकी क्लासेस लगने वाली है। तो यही सब इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आज के डेट में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ram Verma और स्वागत है आपका Cg education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि आपको यहाँ पर इसी तरह की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं शासकीय नागार्जुन स्नातकोत्तर विज्ञान विद्यालय रायपुर यानी कि SCIENCE COLLEGE RAIPUR का। तो यहाँ पर देखिए ये नोटिफिकेशन आया है कि सभी स्टूडेंट को सूचित किया जाता है कि 18 अक्टूबर से प्रारंभ होने वाली एमएससी सेमेस्टर परीक्षा हेतु जो पहले नोटिफिकेशन जारी किया था उसमें थोड़ा सा बदलाव किया जा रहा है। तो वो चेंजेस क्या है यहाँ पर देखते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट का जो है एग्ज़ाम, सेमेस्टर एग्ज़ाम एमएससी की वो ते-, तेईस अक्टूबर को समाप्त हो रही है। तो उसके बाद आपको जो आंसर शीट है उसको एक बड़े से लिफाफे में बंद करके नियंत्रक स्वशासी परीक्षा प्रकोष्ठ शासकीय नागार्जुन स्नातकोत्तर विज्ञान महाविद्यालय रायपुर के नाम से कॉलेज को 25 अक्टूबर शाम 4 बजे तक आपको वहां पर खुद उपस्थित होकर वहां पे जमा करना है। ठीक है, तो आपके जो एग्ज़ाम 23 को ख़त्म हो रहे हैं तो 25 तारीख तक एक बड़े से लिफाफे में सभी जितने भी आंसर शीट हो गए सभी को एक साथ लिफाफे में बंद करके आपको शाम 4 बजे तक नियंत्रक स्वशासी परीक्षा प्रकोष्ठ शासकीय नागार्जुन स्नातकोत्तर विज्ञान महाविद्यालय रायपुर में खुद जाकर जमा करना है। ठीक है, SCIENCE COLLEGE BILASPUR से नोटिफिकेशन है। तो एमएससी स्नातकोत्तर एवं पीजीडीसीए कक्षाओं में प्रवेश हेतु रिक्त आरक्षित स्थानों के परिवर्तन एवं नियम अनुसार प्रवेश का कार्य दिनांक 20 अक्टूबर को किया जाएगा। तो जितने सभी अभ्यर्थी अपने सभी मूल अभिलेखों के साथ सुबह 11 बजे से कॉलेज में उपस्थित रहे। तो ये एमएससी प्रथम वालों के और पीजीडीसीए वालों के लिए है। तो 20 तारीख को आपको कॉलेज में जाना है अपने सभी डॉक्यूमेंट लेकर सुबह 11 बजे। ठीक है, SCIENCE COLLEGE BILASPUR से ही आ गया है और नोटिफिकेशन। तो बीएससी बीसीए सिक्स्थ सेमेस्टर परीक्षा 2020-21 के ऐसे स्टूडेंट जिनका एक विषय में बैक हो गया है लेकिन first second third fourth fifth semester में पास है, समझ में आ रहा है। बीएससी बीसीए सिक्स्थ सेमेस्टर परीक्षा 2020-21 में ऐसे स्टूडेंट जो एक विषय में बैक है लेकिन first second third fourth fifth semester में पास है, और एमएससी चतुर्थ सेमेस्टर के ऐसे स्टूडेंट जो एक विषय में बैक किंतु फर्स्ट सेकंड थर्ड सेमेस्टर में पास है, उनके लिए स्पेशल बैक परीक्षा 2020-21 ऑनलाइन ब्लेंडेड मोड में अक्टूबर 2021 मतलब इसी माह के लास्ट वीक में प्रस्तावित है। मतलब लास्ट वीक बोले जाए तो चौबीस पच्चीस, हाँ पच्चीस तारीख तक, चौबीस पच्चीस तारीख तक ये आपके आ जाएंगे। जब भी टाइम टेबल आएगा आपको मैं अपने चैनल पर ज़रूर बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो अब वो लास्ट वीक में होने वाले अक्टूबर के, तो अतः जो पात्र स्टूडेंट जो है इसके लिए एलिजिबल है वो परीक्षा विभाग में संपर्क कर 22 अक्टूबर तक विशेष बैक परीक्षा आवेदन जमा करें। तो आपको परीक्षा विभाग में स्वयं जाना है, कॉलेज में यहाँ लिखा गया है, ऑनलाइन तो ऐसा नहीं है, परीक्षा ऑनलाइन ब्लेंडेड मोड में होगी, लेकिन आपको परीक्षा विभाग में संपर्क करना है। 22 अक्टूबर तक विशेष बैक परीक्षा का आयोजन यहाँ पे होगा, ठीक है। तो आपको जाके वहाँ पे एक बार कांटेक्ट करना है 22 अक्टूबर तक। ये पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी से यहाँ पर नोटिफिकेशन आ गया, एक टाइम टेबल आ गया है, तो इनकी क्लासेस लगेगी। पीएचडी कोर्स वर्क वालों के लिए है, मंडे से लेकर सैटरडे तक है। यहाँ पर कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस तो 7 अक्टूबर से चालू हो चुकी है, उसका टाइम टेबल है ये। तो देखिए साढ़े दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे होगा, उसके बाद शाम पाँच बजे तक क्लासेस चलने वाली है। तो पहला research and design unit second MS और पहला पीरियड है, दूसरा तो लिखा नहीं है। और डेढ़ बजे से दो बजे तक लंच ब्रेक होगा, फिर पूरा दो बजे से पाँच बजे तक लाइब्रेरी होगा। तो ये टाइम टेबल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो ये पूरा टाइम टेबल आ गया है, मतलब इनकी क्लासेस लगने वाली है सुबह साढ़े दस बजे से पाँच बजे तक शाम को पीएचडी कोर्स वर्क वालों का। तो ये था दोस्तों आज की डेट में नोटिफिकेशन। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।